And welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करेंगे Bank of Baroda के बारे में। So guys, bank of Baroda में अगर देखा जाए तो इस स्टॉक में एक बड़ा टारगेट दिया गया है और गाइस कहीं ना कहीं यहाँ पर थोड़ा सा यहाँ पर बियरिश मोमेंट भी आ सकता है, हमें देखने को मिल सकता है। और रिजल्ट्स के बाद स्टॉक में अब क्या हो सकता है, तो आगे क्या होगा तो वो हम देखेंगे इस वीडियो में। और Bank of Baroda में गाइस काफ़ी लोगों ने इन्वेस्ट किया होगा और मैंने काफ़ी टाइम पहले ही आपको बोल दिया था, जब ये काफ़ी नीचे के लेवल पे ट्रेड कर रहा था मैंने तभी बोला था बाय करने के लिए, क्योंकि इस स्टॉक में हम पहले से ही पॉजिटिव थे और अब भी हम पॉजिटिव ही हैं। तो इसके कुछ लेवल्स हम देखेंगे, शॉर्ट टर्म बेसिस पे लेवल्स देखेंगे, लॉन्ग टर्म बेसिस पे लेवल देखेंगे, तो काफ़ी कुछ बातें होगी यहाँ पर Bank of Baroda को लेकर। तो गाइस वीडियो को स्टार्ट करूँ उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल The Mahajan Trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर देना फॉर शेयर्स के अपडेट्स के लिए, शेयर्स के latest news के लिए। तो गाइस वीडियो को करते हैं स्टार्ट और चलते हैं Bank of Baroda के ऊपर। सो गाइस बात कर रहे हैं Bank of Baroda Ltd के बारे में। तो एक दमदार स्टॉक है, एक दमदार एक छोटा सा स्टॉक है गाइस। और देखा जाए तो स्टॉक ट्रेड कर रहा है एक सौ सात रुपये पंद्रह पैसे के लेवल पे। और स्टॉक में अगर देखो तो कहीं ना कहीं एक रुपये पैंतालीस पैसे तक की बढ़त हमें देखने को मिल रही है। एक रुपये पैंतालीस पैसे तक स्टॉक में एक अच्छा मोमेंटम हमें ऊपर की ओर का देखने को मिल रहा है और 1.37% के हिसाब से देखने को हमें मिल रहा है। और अब बैंक निफ्टी भी कहीं ना कहीं पॉजिटिव है गाइस। और देखा जाए तो उसके अपडेट्स मैंने पहले ही दे दिए थे। इंट्राडे करते हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है मेरे telegram चैनल की, वहाँ पर जाके आप ज्वाइन हो सकते हो और सीखने के साथ साथ अर्न भी कर सकते हो। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में ज्वाइन हो जाना गाइस। अब बात करते हैं इसके चार्ट की, तो चार्ट भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। पहले हम बात कर लेते हैं इसमें आ, शॉर्ट टर्म बेसिस पे क्या लेवल्स इसके रह सकते हैं। तो गाइस यहाँ पर अगर देखा जाए तो Bank of Baroda में कहीं ना कहीं एक head and shoulder pattern type है, एक पैटर्न यहाँ पर बना रहा है। तो और देखना होगा तो ये बेयरिश पैटर्न भी साबित हो सकता है, बट कहीं ना कहीं एक रिवर्सल यहाँ पर लेता हुआ स्टॉक दिख जाएगा। आप देख सकते हो यहाँ से एक सपोर्ट लेके ऊपर जाता हुआ दिख जाएगा। और ये तो रही शॉर्ट टर्म बेसिस पे बात, but as a long term के हिसाब से अगर देखा जाए तो यहाँ पर हम क्या कह सकते हैं, इसे ब्रेकआउट फेल हो रहा है। तो गाइस यहाँ पर ब्रेकआउट फेल हो रहा है, अगर ये कहे तो ज़्यादा बुरा हो जाएगा, क्योंकि क्योंकि स्टॉक में अगर ये ब्रेकआउट फेल माना जाता ऊपर की ओर का तो नीचे की ओर सीधा अस्सी रुपये के आसपास ही स्टॉक रुकेगा और ये काफ़ी बड़ी गिरावट हो सकती है। बट अभी अभी ही इसके जो रिजल्ट्स है वो तगड़े आए हैं। थोड़े सिंपल सा एनालिसिस था, यहाँ पर रेजिस्टेंस सपोर्ट लेके स्टॉक अपसाइड डाउन मोमेंटम कर रहा था, इस बेसिस पे भी हम इस पे ट्रस्ट कर रहे थे। आप देख सकते हो वन वीक चार्ट फ्रेम पर भी अगर देखा जाए तो यहाँ पर एक रेजिस्टेंस लेके स्टॉक नीचे की ओर आया और यहाँ पर सपोर्ट लिया, फिर यहाँ से ऊपर गया, फिर रेजिस्टेंस लेके सपोर्ट लिया। और गाइस हमने पहले ही बाय करने के लिए बोला था इस पर्टिकुलर लेवल पे, मैंने पहले ही मैं बाय करने के लिए बोल चुका हूँ। और जिन जिन लोगों ने इस पर्टिकुलर लेवल पे बाय किया होगा, अस्सी के आसपास का लेवल था, उन्हें एक अच्छी रैली हमें देखने को मिली है। और उसके बाद गाइस अगर ये कंफर्म हो जाता है कि नीचे की ओर आएगा तो यहाँ पर आप देख सकते हो अस्सी रुपये का लेवल इसका वेट कर रहा होगा। यहाँ पर अस्सी रुपये के लेवल तक ही गिरावट यहाँ पर रुकेंगी, क्योंकि ऑलरेडी ये रेजिस्टेंस सपोर्ट यहाँ पर शो करता हुआ जा रहा था स्टॉक, तो वहीं पे यहाँ पर ऐसे ही कुछ पैटर्न्स बनते हुए नज़र आ सकते हैं। और एज अ लॉन्ग टर्म के हिसाब से देखा जाए तो हम अभी भी पॉजिटिव रह सकते हैं। मैं पॉजिटिव रहने के लिए इसीलिए बोल रहा हूँ गाइस, क्योंकि कहीं ना कहीं अगर देखो तो यहाँ पर एक पर्टिकुलर लेवल को ये ब्रेक कर सकता है। यहाँ पर मैं पूरा कवर नहीं कर पाया, यहाँ पर एक फॉल आया था, तो यहीं पर एक कवर को अगर ब्रेक कर देता है तो ऊपर की ओर जा सकता है। और ये वन मंथ टाइम फ्रेम की कैंडल है गाइस, तो इसे हम तभी मानेंगे यहाँ पर कि ये नीचे की ओर आएगा, हम तभी रेजिस्टेंस मानेंगे कि जब ये कैंडल यहाँ पर नीचे की ओर क्लोजिंग दे। बट अगर ये ऊपर की ओर क्लोजिंग दे देती है तो अब हम अभी भी पॉजिटिव रहेंगे और ये ऊपर की ओर ही जाएगा ही जाएगा। सो गाइस यहाँ पर Bank of Baroda आज तो पॉजिटिव है, बट पाँच दिन के टाइम फ्रेम पर अगर देखो एक रुपये पचास पैसे तक की गिरावट हमें स्टॉक में देखने को मिल रही है। और one point thirty eight percent के हिसाब से स्टॉक गिर रहा है। और एक महीने की अगर बात कर ले गाइस तो एक महीने में स्टॉक क्या हमें देखने को मिल रहा है, एक महीने की अगर बात कर लूँ चौदह रुपये नब्बे पैसे तक स्टॉक में यहाँ पर एक बढ़त हमें देखने को मिल रही है, चौदह रुपये नब्बे पैसे तक की। सोलह पॉइंट पंद्रह प्रतिशत के हिसाब से स्टॉक में एक अच्छा मोमेंटम है। वही छः महीने की अगर बात कर ले तो छः महीने में अट्ठाईस रुपये चालीस पैसे तक की एक स्टॉक में बढ़त है, छत्तीस पॉइंट जीरो छः प्रतिशत के हिसाब से। और बात कर ले अगर इसके मार्केट कैप की, पचपन पॉइंट छत्तीस हज़ार करोड़ का इसका मार्केट कैप है। और मार्केट कैप के हिसाब से एक चीज़ तो क्लियर है गाइस कि एक मिड कैप स्टॉक की कैटेगरी में आने वाला शेयर है। और पी रेशियो की अगर बात करें 11.06 का पी रेशियो है। सो गाइस ओपन कहाँ हुआ था ये शेयर, तो ओपन हुआ था एक सौ पाँच रुपये तीस पैसे के लेवल पे और एक सौ सात रुपये सत्तर पैसे का इसका हाई भी है। और लो की लो की अगर बात कर ले तो यहाँ पर लो आपको दिख जाएगा एक सौ पाँच रुपये के आसपास का। तो यहाँ पर एक सौ पाँच रुपये के आसपास का लो भी है, मतलब मॉर्निंग से ही अच्छा पॉजिटिव यहाँ पर रिटर्न दे रहा है। और 118 का जो इसका हाई है, इसमें अभी लगाया था एक सौ अठारह रुपये अस्सी पैसे का हाई रेजिस्टेंस में ही लगाया था। और इकसठ रुपये पचहत्तर पैसे का लो भी है गाइस। और वही गाइस अगर बात करें तो यहाँ पर एक अब बड़ा टारगेट दिया गया है एम की एम के ग्लोबल फाइनेंशियल्स की ओर से। तो टारगेट कितना दिया गया है, 145 के आसपास का एक बड़ी न्यूज़ है गाइस, वो एक सौ पैंतालीस रुपये के आसपास का एक बड़ा टारगेट यहाँ पर दिया गया है। तो ये भी एक पॉजिटिव चीज़ है यहाँ पर Bank of Baroda को लेकर। और आज के रेजिस्टेंस भी टॉप रेजिस्टेंस अगर देखा जाए एक सौ दस रुपये का है, यानी थर्ड रेजिस्टेंस लेवल, और प्राइस परफॉर्मेंस बिल्कुल पॉजिटिव है, अपसाइड की ओर है, बट अभी हल्का सा डाउन आ गया है। और डाउन कितना है, 5.64% तक ये डाउन है। और गाइस वही अगर देखा जाए वन मंथ का 16.15% तक ये प्लस में आपको देखने को मिल जाएगा। और थ्री मंथ्स की अगर बात कर लूँ 11.32% प्लस में देखने को मिल जाएगा। ईयर ऑन हाफ का 30.75% प्लस में देखने को मिल रहा है। 12.02% तक ये प्लस में दिखाई दे देगा वन ईयर के टाइम फ्रेम पर, और थ्री इयर्स का 8.07% प्लस में है। ट्रेड वैल्यूज़ और कॉम्बिनेंट डिलीवरी की अगर बात कर ले, टू करोड़ के आसपास का ट्रेड वैल्यू है। और एस्टरडे की बात करूँ, थ्री करोड़ का ट्रेड वैल्यू है, फोर्टी फाइव लाख का है कॉम्बिनेंट डिलीवरी। और वन वीक के एवरेज की बात कर लूँ, फाइव करोड़ का ट्रेड वैल्यू है और नाइन्टी एट लाख का है कॉम्बिनेंट डिलीवरी। सेवन करोड़ का ट्रेड वैल्यू आपको देखने को मिल जाएगा वन मंथ के टाइम फ्रेम पर, और टू करोड़ का कॉम्बिनेंट डिलीवरी देखने को मिल जाएगा। सो कम्युनिटी सेंटीमेंट्स के आंकड़े भी अगर आप देखोगे तो बिल्कुल हंड्रेड परसेंट बाइंग के आंकड़े यहाँ पर दिए जा रहे हैं। कम्युनिटी सेंटीमेंट्स की ओर से हंड्रेड परसेंट बाइंग के आंकड़े हैं गाइस। रेवेन्यूज अच्छे खासे तगड़े बड़े हैं, तगड़े तरीके से रेवेन्यूज में इंक्रीमेंट हमें दिखाई दे देगा। ट्वेंटी ट्वेंटी वन की अगर बात कर लूँ, seventy four thousand three hundred and thirteen crore के आसपास का रेवेन्यू है। हालांकि यहाँ पर रेवेन्यू कम है, बट यहाँ पर जो बीस दो हज़ार बीस का रेवेन्यू था तगड़ा था। बट नेट प्रॉफिट की बात कर ले तो नेट प्रॉफिट में कोई तोड़ नहीं है, चौदह सौ चौपन करोड़ के आसपास का नेट प्रॉफिट गेन किया है तो बड़ी बात है। शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात कर लूँ, sixty three point ninety seven percent की होल्डिंग प्रमोटर्स की है, एफ आई की holding seven point thirty seven percent की है, डी आई की होल्डिंग है fourteen point sixty six percent, यहाँ पर पब्लिक होल्डिंग है thirteen point ninety nine percent और अदर्स की बात कर लूँ zero point zero one percent की होल्डिंग दी जाएंगे। तो ओवरऑल अगर गाइस Bank of Baroda यहाँ पर पॉजिटिव चीज़ें भी है, नेगेटिव चीज़ें भी है, हमने दोनों ही चीज़ों के बारे में डिस्कस इस वीडियो में कर लिया है। और वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.